शारदीय नवरात्रि कब से हो रहे हैं शुरू, जानिए महत्व, कलश स्थापना का मुहूर्त। शारदीय नवरात्रि को पूरे देश में बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। लोगों को नवरात्रि में नवग्रह के अनुकूलता के लिए माँ दुर्गा की नौ रूपों की पूजा अर्चना और व्रत करने का इंतजार रहता है। शारदीय नवरात्रि के बाद दसवें दिन दशहरा का पर्व भी मनाया जाता है, जहां कई जगह मेले लगते हैं और रामलीलाओं का आयोजन किया जाता है। आइए जानते हैं शारदीय नवरात्रि कब से शुरू हो रहे हैं। हिंदू धर्म में शारदीय नवरात्रि का विशेष महत्व है। आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि से शारदीय नवरात्रि की शुरुआत हो रही है और इस बार यह शुभ तिथि 15 अक्टूबर दिन रविवार को शारदीय नवरात्रि के पहले दिन घट स्थापना या कलश स्थापना के बाद से ही माँ दुर्गा के नौ रूपों की नौ दिन तक नौ ग्रहों की अनुकूलता के लिए पूजा अर्चना करते हैं और व्रत भी करते हैं। कुछ लोग नवरात्रि की प्रतिपदा और अष्टमी तिथि का व्रत रखते हैं तो कुछ पूरे नौ दिनों तक व्रत रखते हैं। नवरात्रि के दसवें दिन विजयादशमी का पर्व मनाया जाता है, जिसे दशहरा के नाम से जाना जाता है। आइए जानते हैं शारदीय नवरात्रि का महत्व और कलश स्थापना का शुभ मुहूर्त। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार पहले chaitra navratri को ही बहुत धूमधाम से यह मनाया जाता था, लेकिन जब भगवान राम ने रावण पर विजय प्राप्त की, लंका पर विजय प्राप्त की, तब वह chaitra navratri का इंतजार नहीं करना चाहते थे और आश्विन मास की प्रतिपदा को दुर्गा पूजा आयोजित की। तभी से शारदीय नवरात्रि की धूमधाम से पूजा होने लगी। देवी भागवत पुराण में भी भगवान श्री राम द्वारा शारदीय नवरात्रि का व्रत और भक्ति पूजन करने का वर्णन मिलता है। इसके साथ ही आश्विन मास में ही माँ दुर्गा ने महिषासुर नामक राक्षस पर आक्रमण कर दिया और उससे नौ दिन तक युद्ध किया और दसवें दिन राक्षस का वध कर दिया। इसीलिए नौ दिन तक माँ दुर्गा की पूजा शक्ति के रूप में की जाती है। आश्विन मास में ही शरद ऋतु की शुरुआत भी हो जाती है, इसलिए आश्विन मास की नवरात्रि को शारदीय नवरात्रि कहा जाता है। शारदीय नवरात्रि में घर में माँ दुर्गा की पूजा की जाती है और व्रत किया जाता है। माँ दुर्गा की सच्चे मन से पूजा अर्चना करने से भक्तों की जो मनोकामनाएं हैं, वांछित मनोकामनाएं वह पूर्ण होती हैं और माँ दुर्गा का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। लिखा दुर्गा दुर्गति नाशिनी, मतलब जीवन में दुर्गति को दूर करने के लिए navratri का पूजा करें, navratri में माँ का अनुष्ठान करें। navratri में माँ दुर्गा की पूजा शक्ति के रूप में की जाती है। पश्चिम बंगाल में इस navratri के समय दुर्गा पूजा का उत्सव बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। शारदीय नवरात्रि 15 अक्टूबर, आप डेट नोट कर लीजिए, 2023 दिन रविवार से शुरू हो रहे हैं और 23 अक्टूबर के दिन मंगलवार को समाप्त हो रहे हैं। 24 अक्टूबर विजयादशमी या इसे दशहरा का जो बोला जाता है, दशहरा का पर्व मनाया जाएगा। आश्विन माह की प्रतिपदा तिथि का प्रारंभ 14 अक्टूबर रात्रि में दस बजकर चौवन मिनट से शुरू होगा। जो आश्विन माह की प्रतिपदा तिथि का समापन जो है 15 अक्टूबर रात्रि ग्यारह बजकर बावन मिनट तक है। ऐसे में उदया तिथि को देखते हुए शारदीय नवरात्रि की शुरुआत हो रही है। कलश स्थापना का मुहूर्त भी आप जान लीजिए, नोट कर लें। शारदीय नवरात्रि की प्रतिपदा तिथि यानी पहले दिन कलश स्थापना के साथ माँ दुर्गा की पूजा शुरू होती है। शक्ति पूजा से पहले माँ दुर्गा का आवाहन किया जाता है। शक्ति स्थापना के लिए, खासकर कलश स्थापना के लिए, शक्ति प्राप्ति के लिए शुभ मुहूर्त जो है वह 15 अक्टूबर को ग्यारह बजकर अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तेईस मिनट तक ये अभिजीत मुहूर्त में होगा। ऐसे में कलश स्थापना के लिए 45 मिनट का समय मिल रहा है। साल में चार बार मनाया जाता है navratri का यह पावन पर्व। आपको बता दें कि पहला जो है वह चैत्र मास में, जिसे वासंतिक navratri कहते हैं। दूसरा आश्विन मास में, जिसे शारदीय नवरात्रि कहते हैं। इसके अलावा दो gupt navratri भी मनाई जाती है, जो गृहस्थ जीवन वालों के लिए नहीं होती। ये दोनों navratri आषाढ़ माह और माघ माह में आते हैं। gupt navratri की पूजा ऋषि तंत्र साधना करने वाले करते हैं। वहीं जन्म सामान्य के लिए वासंतिक navratri और शारदीय नवरात्रि होते हैं। वासंतिक navratri और शारदीय नवरात्रि के मनाने के पीछे ऋतु परिवर्तन भी है। गर्मी और ठंड के मौसम शुरू होने से पहले navratri का यह जो पवित्र पर्व मनाया जाता है। या देवी सर्वभूतेषु मातृरूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। उम्मीद है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें। जय माता दी।